Hello guys, welcome back to my new video. में बात करने वाले हैं bank nifty के बारे में कि कैसा क्या रह सकता है। Because अगर हम बात करें nifty की तो nifty ने तो अपना ऑल टाइम के ऊपर भी जा चुका है, एक नया हाई बना दिया, लेकिन bank nifty ने अभी तक अपना ऑल टाइम हाई टच नहीं किया है। जब मार्केट हमारा 45,000 समथिंग पर था, 45,200 के आसपास, तब मैंने आप लोग को बोला था कि bank nifty में बढ़िया तेजी देखने को मिलेगी और वहां से हमको एक बढ़िया तेजी देखने को भी मिली। लेकिन अभी भी मार्केट में चांस है bank nifty आपको और तगड़ी तेजी दे सकता है आने वाले टाइम में। तो इसमें हम बात करने वाले हैं वीकली चार्ट, डेली चार्ट, 15 मिनट चार्ट, 1 घंटे चार्ट। उसके अलावा हम बात करेंगे bank nifty के कुछ स्टॉक्स, देखेंगे क्या उसमें कुछ अपॉर्चुनिटी है पैसा बनाने की, किसी में एंट्री करने की। साथ में आपको दिखाना चाहता हूं मैं अपना टेलीग्राम ग्रुप, और ये मैं इसलिए दिखा रहा हूं सो that आप इधर आएँ। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन करिए, आपका ही फ़ायदा है। फ़ायदा ऐसे क्योंकि यहाँ पर आपको स्कैल्पिंग की अपॉर्चुनिटी मिल जाती है थोड़ी थोड़ी, साथ में आपको सीखने को मिल जाता है, साथ में आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल मिलते हैं मॉर्निंग में। इसके अलावा आपको देखने को मिलते हैं हमारे मेंबर्स के प्रॉफिट जो वो एवरीडे बना रही है। हमारा फ्राइडे का डाटा है जो आप देख सकते हैं, साथ में पुराना डाटा भी आप लोग जाके देख सकते हो। मैं अभी और भी स्क्रीनशॉट डालूंगा पिछले लास्ट 3 दिन के, जिसमें आप देख पाएंगे कि किस तरीके का परफॉर्मेंस रहा है। पिन कमेंट में जाके देखोगे तो आपको ट्रेड्स देखने को मिल जाएंगे जो अपने मैं मेंबर्स को देता हूं, उनमें से कुछ मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए अपडेट कर देता हूं कि कहां पर क्या प्रोवाइड किया था और उसका इंपैक्ट क्या रहा, क्या वहां पे 100 पॉइंट का मूव मिला, 50 पॉइंट का मूव मिला, 200 पॉइंट का मूव मिला, क्या मूव मिला। ठीक है, फ्राइडे को आप लोग को जो मैंने स्कैल्पिंग दिया था उसमें एक 80 पॉइंट और एक 20 पॉइंट का स्कैल्पिंग मिला था। बढ़िया नहीं था क्योंकि मार्केट ही साइडवेज था। अब एक पॉइंट जो मैं आपको वीकली चार्ट पर बताना चाहता हूं जो कि पॉजिटिव पॉइंट है bank nifty के बारे में, सबसे पहले हम वो देख लेते हैं। ठीक है, तो अगर हम वीकली चार्ट की बात करें तो हमें कुछ ये वाले रेंज में ऐसा कुछ देखने को मिल रहा है कि हमारा मार्केट का ये पहले रेजिस्टेंस एरिया था, then इसको हमने ब्रेकआउट किया, then हमें वापस से रेजिस्टेंस मिला और अब जाके इन 4 वीक के ऊपर हमने क्लोजिंग की है। ठीक है, एक ये एक पॉजिटिव साइन है जो हमें देखने को मिल रहा है कि हमने इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग तो एटलीस्ट कर दी है। ठीक है, हालांकि ऊपर से कैंडल रिजेक्शन है, काफ़ी बढ़िया रिजेक्शन है ऊपर से, बट पॉजिटिव साइड देखना है तो यही देख सकते हैं कि हमने क्लोजिंग जो की है इन 4 हफ्तों के ऊपर की है और ये एक सही वे है क्योंकि अगर मार्केट में तेजी आएगी तो उसका यहाँ पर आपको थोड़ा इंपैक्ट देखने को मिलेगा। इसको हम पॉजिटिव वे में लेंगे या फिर मार्केट में लोग इसको पॉजिटिव वे में लेंगे क्योंकि सस्टेन किया है। ठीक है, पहली चीज़ जो आपको मैं बताना चाहता हूं। अब दूसरा पॉइंट क्या है, अगर हम यहां पर आ जाते हैं डेली चार्ट के ऊपर, तो डेली चार्ट पे एक और जो आपको पॉइंट ऑफ व्यू मैं देना चाहता हूँ, एक सेकंड दो मुझे, तब मैं समझा पाऊँगा आप लोगों को, क्योंकि सब कुछ चार्ट है, ठीक है। आपको चार्ट समझने पड़ेंगे तभी आप पैसा बना पाओगे मार्केट में, अदरवाइज आप लोगों के लिए थोड़ा मुश्किल रहने वाला है। अब देखो यहाँ पर मैंने अभी तक आप लोगों से पिछले वीक तक बात कर रहा था कि मार्केट, पिछले वीक मतलब इस वीक भी बात कर रहा था कि एक जो गैप था मार्केट ने, ये एक बहुत ही बड़ी सेलिंग आई थी इस टाइम पर। उसके बाद मार्केट में ट्राई किया ऊपर जाने का, ट्राई किया ऊपर जाने का, ट्राई किया ऊपर जाने का, ठीक है। तो बार बार मार्केट में कोशिश हुई एंड बार बार यहाँ पर आपको एक रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा कि मार्केट हमारा कहीं ना कहीं यहाँ रेजिस्टेंस ले रहा था। अब मार्केट में एक डब्लू पैटर्न बना, उसका ब्रेकआउट किया, रीटेस्टिंग के लिए मार्केट आया है। यहाँ से नेक्स्ट एक दो दिन का जो कैंडल है ना, वो ग्रीन कैंडल बनना काफ़ी ज़रूरी है। इस एरिया से मार्केट को यहाँ से पुल बैक लेना ज़रूरी है, तभी हमें कंफर्मेशन मिलेगा कि हमें 47,400 के ऊपर एक बढ़िया बुलिश मोमेंटम मिलेगा, जिधर हम अपने ऑल टाइम हाई को टच कर पाएंगे। अगर ऐसा नहीं हुआ तो दिक्कत है, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट लेवल 46,500 से लेके 46,600, ठीक है। ये अभी कहाँ पर है? 46,800 पे, यानी कि ये एक मान लो जोन, हमें इस रेंज से एक ग्रीन कैंडल बनती हुई नजर आनी चाहिए, बुलिश ग्रीन कैंडल चाहिए इस एरिया पे मिनिमम, तब हमारे लिए bank nifty बढ़िया करेगा। I hope आपको समझ में आ गई होगी ये बात। ये हो गया हमारा डेली चार्ट का व्यू, ठीक है। अब हम आ जाते हैं 15 मिनट पे आ जाएं तो आपको थोड़ा और एक व्यू देने की कोशिश करेंगे कि 15 मिनट के चार्ट पे हमें क्या देखने को मिल रहा है। देखिए हर टाइम फ्रेम पे कहानी अलग है, ये बात समझिए आप लोग। अब अगर मैं ये आपको चार्ट दिखाऊं तो आपको अभी तो फिलहाल कुछ नज़र नहीं आएगा, लेकिन अब नज़र आएगा, ठीक है। अब नज़र आपको कुछ आ रहा है, एक सेकंड दो, मुझे सही से इसको एडजस्ट करने दो, एक सेकंड दो। अब नज़र आ रहा है आप लोगों को कुछ? I hope आपको नज़र आ रहा है। क्या नज़र आ रहा है कि ये हमारी एक ट्रेंड लाइन है जिससे मार्केट ने बार बार बाउंस लिया है, ठीक है। ये हमें 15 मिनट पे नज़र आ गया। अब एक और चीज़ जो आपके लिए समझनी ज़रूरी है वो क्या है, इसको क्या बोलते हैं ज़रा मुझे बता देना। कंप्लीट नहीं है अभी, इस चीज़ को ध्यान दो, कंप्लीट होगा जब यहाँ पर आएगा। और ये लेवल क्या है, 46,500 का लेवल। मैंने अभी जस्ट आपको बताया था कि 46,500 600 लेवल हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। अगर हम इसके नीचे निकल जाते हैं तो फिर हमें एक बढ़िया गिरावट देखने को मिलेगी, तब तक हम एक बड़ी गिरावट के लिए नहीं जाएंगे। छोटे मोटे scalping is a different part कि हम छोटी मोटी स्कैल्पिंग देख रहे हैं, बट यहाँ पर हेड एंड शोल्डर बनेगा तो एक बढ़िया गिरावट हमको देखने को मिल जाएगी। 46,500 के नीचे निगेटिव कैंडल्स बनना शुरू होगी, तब हम कुछ आगे की बात करेंगे। अब एक और आपको व्यू बताना चाहता हूँ, वो क्या है? वो है हमारा एक घंटे के चार्ट पे। एक घंटे का चार्ट लगाते हैं आप लोगों के लिए और यहाँ पर एक और नया व्यू देने की कोशिश करते हैं आप लोगों को। ये लगा दिया एक घंटे का आप लोगों के लिए चार्ट। अब अगर आप इसमें नोटिस करोगे, हालांकि इधर देखने को आपको कुछ मिलेगा नहीं जब तक मैं समझाऊंगा नहीं, तो मैं आपको समझाने की थोड़ी सी कोशिश करता हूं। इसको घुमाते हैं थोड़ा सा आप लोगों के लिए, ठीक है। हमें बार-बार इन लेवल्स पर क्या देखने को मिल रहा है? हमें बार-बार पहले देखने को मिल रहा था एक रेजिस्टेंस एंड then सो अगर हम थोड़ा पीछे और चले जाएं तो आपको क्या नज़र आएगा कि यहाँ पर मार्केट ने काफ़ी बार रेजिस्टेंस लेने की कोशिश की थी, जिसका हमें ब्रेकआउट मिला और मार्केट फाइनली वापस से कहीं उसी रेंज में आ गया है, ठीक है। एग्जैक्ट लेवल नहीं होते, हमेशा एक रेंज होती है जो हमें मार्क करके रखनी पड़ती है। अब हमारे लिए दो इंपॉर्टेंट लेवल हैं यहाँ। क्या इंपॉर्टेंट लेवल है, वेट करिए बताता हूँ। यहाँ पे जब तक हमारा मार्केट 46,500 के नीचे नहीं आता है आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन 46,500 के नीचे आएगा तो यहाँ पर आप देखो एक एम पैटर्न बन रहा है आप लोगों के लिए, इसका ब्रेकडाउन होगा तो आपको एक बढ़िया मोमेंटम मिल सकता है 46,000 तक के लिए। 46,000 अगर निकलेगा तो हमारा मार्केट बियरिश मोड में चला जाएगा, फिर हम मार्केट में बात करेंगे पुट साइड की, ये लेवल्स तक आने के लिए मार्केट, ठीक है। समझ गए? I hope आपको समझ में आ गया होगा। मार्केट निकला है, यहाँ पे वन आवर के टाइम फ्रेम पे देखो रिटेस्ट किया, लेकिन यहाँ पर एक एम पैटर्न नजर आ रहा है वन आवर टाइम फ्रेम पे, ठीक है। हर टाइम फ्रेम की कहानी अलग होती है, ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। तो इसके नीचे आपको बढ़िया मोमेंटम, बढ़िया पैसा बनाने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी पुट साइड में, तो इसका भी हम नेक्स्ट वीक करेंगे इंतजार। अब देख लेते हैं बैंक के स्टॉक्स कुछ। तो पहले नंबर पे हम देख लेते हैं एच डी एफ सी बैंक के बारे में। But the point is H D F C bank में कुछ हमें पॉजिटिव नहीं देखने को मिल रहा है, बस ये अपने सपोर्ट पर है। लास्ट वीक भी मैंने इसमें बोला था कि आप चाहो तो यहाँ पर बाइंग कर लो 1400 के आसपास, और वहीं पर हमें वापस देखने को मिल रहा है। This is just accumulation zone, जिधर आप बाइंग करके बैठ सकते हो लंबे टाइम के लिए, ठीक है। दूसरा बैंकिंग स्टॉक हमारा कोटक बैंक, वो भी कहीं ना कहीं सेम ही करता हुआ नजर आ रहा है, जैसा कि आप देखेंगे। सो, आप लोग देख सकते हैं कोटक बैंक में अभी कुछ पॉजिटिविटी नहीं नजर आ रही है। It just आप यहाँ पे थोड़ा बहुत बाइंग करके चल सकते हैं, क्योंकि यहाँ से हमें बार बार बाउंस मिला है। लेकिन the point is, मैंने लास्ट वीक भी यही बात समझाई थी आप लोगों को कि इतनी बार यहाँ से सपोर्ट मिल चुका है कि बायर्स कहीं यहाँ पर खत्म ना हो गए हो, एक ये एक दिक्कत वाली बात है। अब एक और स्टॉक देख लेते हैं, S B I N and I C I C I bank, ये दो स्टॉक पे और नज़र मारते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे कि एस बी I N काफ़ी बढ़िया अपने जोन को तोड़ के ब्रेकआउट कर चुका है। अगर आपने इसमें एंट्री ली है तो बहुत ही बढ़िया बात है आप लोग के लिए। ये चैनल में चल रहा था, मैंने आप लोग को पहले ही बताया था, और ब्रेकआउट करने के बाद एक बढ़िया मोमेंटम इसमें देखने को मिल रहा है।
तो जिसकी एंट्री है बस होल्ड करके रखो और भी इसमें अच्छा मोमेंटम देखने को मिल जाएगा। लास्ट स्टॉक की बात करें तो हम बात करेंगे आईसीआईसीआई बैंक के बारे में। तो आईसीआईसीआई बैंक में अगर आप देखेंगे तो ये भी बढ़िया कर रहा है एज़ कंपेयर टू अपना ये एचडीएफसी और कोटक, इनसे तो काफ़ी शानदार है और अपने हाइज पर ही चल रहा है। तो बस यहाँ पर जिसने एंट्री बना रखी है वही इसमें रह सकता है। न्यू एंट्री इधर आप लोग नहीं कर सकते, न्यू एंट्री का कोई यहाँ पर अभी चांस नहीं है कि आप वापस से इसमें घुसे, क्योंकि रिस्क बढ़ जाता है, एसएल की जगह ढूंढनी पड़ती है, तब आप इसमें एंट्री बना सकते हो शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म के लिए। तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट सेक्शन में कुछ पूछना है पूछो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो अगर आप ऑप्शन बाइंग करते हैं, साथ में आप नए हैं, आप लोग को काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। सब्सक्राइब जरूर करिए सो that आप लोग एक अच्छा कंटेंट देख पाए, एक सही व्यू के साथ मार्केट में रह पाए। Thank you so much.